देखिए क्वेश्चन ये कह रहा है कि एक रेक्टेंगुलर लूप दिया है और जिसकी लेंथ दी है 8 सेंटीमीटर और ब्रेथ दी है 2 सेंटीमीटर, यानी लेंथ 8 सेंटीमीटर बोले तो 8 इंटू टेन पावर माइनस टू मीटर और ब्रेथ 2 सेंटीमीटर मीटर में कन्वर्ट कर लिया। और ये एक मैग्नेटिक फील्ड में रखा है और ये मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन है। तो समझ में आ गया मैग्नेटिक फील्ड डायरेक्शन क्या है यहाँ पर, ठीक है, ये मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन है, यानी नॉर्मल इनवर्ड डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पर है। और मैग्नेटिक फील्ड कितना दिया है, 0.3 tesla, directed normal to the loop. What is the EMF developed across the cut, across the cut, समझने की कोशिश करिएगा। हेलो, एक्चुअली किया क्या गया है कि इस लूप में एक कट लगा दिया गया है। क्यों कट लगाया गया कि भाई ये लूप जो है ना, ये जब मैग्नेटिक फील्ड में चलेगा तो ये मैग्नेटिक फील्ड चेंज होगा, इसमें फ्लक्स, ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को कट करेगा तो ये गुस्सा आएगा, तो गुस्सा आएगा तो ये अपने इलेक्ट्रॉनों को तैयार कर देगा कि भाई साहब इसको अपोज करिए। अपोज करने से क्या होगा, ये अपोज करने का तरीका क्या इसका है, एक करंट, हमें नहीं मालूम किधर फ्लो करेगा, एक करंट फ्लो करेगा, करंट फ्लो करेगा तो ये खुद का मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट कर देगा, ठीक है, तो हमारा जो किया धराया सब बेकार हो जाएगा, तो हम पुले उड़ा देंगे इस यूक्रेन का। ले सेना भेजोगे, भेजोगे जरूर, पहुंच जाएंगे, ईएमएफ इंड्यूस हो जाएगा, लेकिन करंट फ्लो नहीं होगी। गुस्सा हो लेकिन आप बिगाड़ कुछ नहीं पाओगे, हैं, यानी आपके <clears throat> तलवार से, तलवार दे दिया लेकिन उसकी धार गड़बड़ कर दी, तो एक ईएमएफ इंड्यूस हो जाएगा। तो कह रहे हैं कि वेलोसिटी दी हुई है 1 सेंटीमीटर पर सेकेंड, तो कहते हैं what is the induced EMF when it moves along the longer side. पहली बात कहते, कहते हैं इसको लॉन्गर साइड के अलांग ऐसे चला गया। <clears throat> देखो जब लॉन्गर साइड के अलांग जाएंगे तो ये वाली जो साइड है ना, ये क्रॉस करेगी मैग्नेटिक फील्ड को। तो हमने बताया जब लॉन्गर साइड क्रॉस कर रही थी, जब लॉन्गर साइड क्रॉस कर रही थी तो मैग्नेटिक फील्ड जो, सॉरी, जो इंड्यूस्ड ईएमएफ था वो कितना बवाल था ना, तो इंड्यूस्ड ईएमएफ कितना होगा, B V L, B V L बोले तो जो साइड उस मैग्नेटिक लाइंस को कट कर रही है, बवाल। तो वैल्यू रख दो, बी कितना है 0.3 इंटू we कितना है टेन टू पावर माइनस टू और एल कितना है eight into ten to power minus two, आठ सौ चौबीस, two point four into ten power minus four volt, इतना ईएमएफ इंड्यूस्ड होगा। पहली चीज।
सर इसमें तीनों परपेंडिकुलर होने चाहिए एक दूसरे के, मतलब पी वी एल तीनों एक दूसरे म्यूचुअली परपेंडिकुलर होते हैं।
क्या मतलब, तभी तो लगेगा नहीं, थीटा नहीं चेंज हो जाएगा उसका।
और अगर एक दोनों में से कोई दोनों पैरेलल है तो फिर जीरो हो जाती है।
अब वो थीटा भी जब पैरेलल है मैग्नेटिक फील्ड डायरेक्शन में आप चल रहे हो तो मैग्नेटिक फील्ड काहे के लिए आपको अपोज करेगा, ठीक है। अच्छा, आगे ये भी उन्होंने कहा है कि for how long does the induced EMF last in each case. Induced EMF खत्म कब होगा? अब सिंपल सी बात है कि अगर कोई कॉइल को आप मैग्नेटिक फील्ड में ऐसे मूव करा रहे हो तो जब मैग्नेटिक फील्ड से बाहर निकल जाएगा तो इंड्यूस ईएमएफ खत्म हो जाएगा। तो बाहर निकलने के लिए क्या कितना डिस्टेंस कवर करनी पड़ेगी इसको? ये वाली डिस्टेंस बी करनी पड़ेगी ना भाई इसको। जैसे यहाँ तक मैग्नेटिक लाइन है मान लिया, अब यहाँ पर ये साइड आई, ये वाली साइड आई, अब ये बची है ना, ये तो बची हुई है ना, तो जब ये बाहर निकल जाएगी पूरी ये वाली साइड तो जो है मैग्नेटिक फील्ड खत्म हो जाएगा। तो कितना टाइम उसको लगेगा? डिस्टेंस अपॉन वेलोसिटी, डिस्टेंस कितनी डिस्टेंस चलने के बाद ये बाहर निकल जाएगा, बी डिस्टेंस चलने के बाद में। तो डिस्टेंस हो गई बी, वेलोसिटी हो गई बी वी, बी कितना है two into ten to power minus two upon, और वी कितना है टेन टू पावर माइनस टू, यानी दो सेकेंड में ये इंड्यूस ईएमएफ खत्म हो जाएगा। ठीक है, नोट करिए। सेकेंड केस में कहा गया कि इस तरीके से मूव करा, इधर देखिए इस तरीके से मूव किया हमने इसको, इस तरीके से इसको मूव कराया हमने। तब इस तरीके से मूव करेंगे तो इंड्यूस ईएमएफ में बवाल में जो होगा बी वी एल क्या होगा, यहाँ पर बी होगा, ये वाला लेंथ है ना, ये वाला लेंथ ये भी है, जब ये बाहर निकल जाएगा तो ये भाई साहब हैं, ठीक है। तो बी कितना हो गया 0.3, वी कितना हो गया टेन पावर माइनस टू, और बी कितना हो गया two into ten power minus two, बोले तो तीन दूनी छः, zero point six into ten power minus four. Answer यही छोड़ेंगे जी नहीं, डेसिमल सिक्स के बाद लगेगा, तो आएगा six into ten to power minus five volt. कितने टाइम बाद ये खत्म होगा, तो टाइम कैसे निकलेगा देखो ध्यान से, ये जब कॉइल चलेगी ना तो पूरी कॉइल जब बाहर निकल जाएगी कितनी लेंथ कवर करेगी, एल के बराबर, तो टाइम बराबर क्या होगा, लेंथ अपान वेलोसिटी। लेंथ बोले तो eight into ten power minus two, velocity ten power minus two, two, हाँ ठीक है, तो आठ सेकेंड बाद ये खत्म हो जाएगा। ठीक है, नोट करिए।